तो welcome friends, नमस्कार है दोस्तों आप सभी का। आज हम लोग बात करने वाले हैं Ranchi university semester 3 hindi major paper 4 उसकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, पहले हम लोग syllabus को एक बार देख लेते हैं। तो ये हमारा syllabus और Ranchi University के साथ साथ नीलांबर पीताम्बर यूनिवर्सिटी का भी काम में देगा। ठीक है, देख लीजिए। तो यहाँ पे आपका लिखा है syllabus में, ये मेजर पेपर 4 का है, hindi major paper 4। ठीक है, टाइमिंग सबको मालूम है 3 घंटा रहेगा। पास करने के लिए चाहिए आपको 75 नंबर का फुल मार्क्स है, तो पास करने के लिए आपको 30 नंबर लाना होगा। ठीक है, देखते हैं क्या क्या पढ़ना है। तो यहाँ पे देखिए आपको पढ़ने हैं ये टॉपिक, यूनिट 1, ठीक है, हिंदी कहानी एवं हिंदी उपन्यास का उद्भव। दूसरा पढ़ना है कितने पाकिस्तान, दो गो उपन्यास है, नॉवेल दो गो है, कितने पाकिस्तान जो कि कमलेश्वर जी के द्वारा लिखा गया है। और दूसरा है आपका मानस का हंस। ठीक है, और ये आपको 8 गो कहानी पढ़ना है, इतना चीज़ पढ़ना है। ठीक है, तो देखिए उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तैयार किए हैं। तो यहाँ पे आपके 5 गो इम्पोर्टेंट है, बाकी सजेशन है। तो Ranchi University साथ में मैं यहाँ पे npu भी इसको कर ही देता हूँ यार, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा ना। चलिए npu के लिए भी उतना ही इम्पोर्टेंट है, देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा है पहला, हिंदी कहानी का उद्भव और विकास का वर्णन करें। ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया। ठीक है, पहला क्वेश्चन क्या है, हिंदी कहानी के उद्भव और विकास का वर्णन करें। नेक्स्ट, ये सभी आपके मैं दे रहा हूँ कितना, 5 मार्क्स के और 15 मार्क्स वाले क्वेश्चन का। ठीक है, दूसरा है हिंदी उपन्यास का उद्भव और विकास कैसे हुआ बताइए। ठीक है, यहाँ पे पूछ सकता है कि हिंदी उपन्यास के कितने भाग हैं, तो बता दीजिएगा 2 भाग हैं। ठीक है, 1 मार्क्स वाले कहाँ से बनेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये दो में से कोई एक आएगा, या तो कहानी पूछेगा, देखिए उद्भव और विकास दोनों सेम है यहाँ पे देखिएगा, उद्भव और विकास, लेकिन बस आपको एक कहानी का है और एक उपन्यास का है। तो या तो आपको कहानी पूछेगा या फिर उपन्यास पूछेगा। ठीक है ना, तो दोनों को पढ़ के जाना है। हिंदी कहानी का भी उद्भव कैसे हुआ और विकास कैसे हुआ, और उपन्यास का भी उद्भव कैसे हुआ और विकास कैसे हुआ। ठीक है, डेफिनेटली एक क्वेश्चन यहाँ से आएगा। नेक्स्ट है आपका कितने पाकिस्तान उपन्यास का सारांश स्पष्ट करना है कि कितने पाकिस्तान ये जो कहानी सॉरी उपन्यास है इसमें कमलेश्वर जी ने क्या बोलने का प्रयास किया गया है। ठीक है, चौथा है हमारा मानस का हंस उपन्यास की कथावस्तु का वर्णन करना है कि मानस का हंस से हमें क्या शिक्षा मिलती है, इसका उद्देश्य क्या है। ठीक है, जनरली आपको उद्देश्य, सारांश, कथावस्तु यही पूछा जाएगा।
उसके बाद देखिए आपको क्या करना है, ये जो कहानियाँ हैं, ये आठ गो कहानी है, इनके आपको क्या करने हैं, उद्देश्य को लिखना है, फिर आपको लेखक के नाम याद रखने हैं और किस वर्ष प्रकाशित हुआ ये याद रखना है और उसमें कौन-कौन से पात्र हैं उस कहानी में वो याद रखना है। तो ये आपको आठों कहानी पढ़ना होगा, ठीक है। अब आपके पास गेस पेपर होगा, ठीक है, तो गेस पेपर से पढ़ लीजिएगा। गेस पेपर नहीं है तो आप गूगल से एक एक कहानी को सर्च मार के पढ़ लीजिएगा। पहला कहानी है दुनिया का अनमोल, अरे यार गलत हो गया, सॉरी, रतन है यहाँ पे, ठीक है, दुनिया का अनमोल रतन। चलिए मिस्टेक को सुधार लिया। यहाँ पे देखिए npu भी आपका लिख दिया, ठीक है, और ये हमारा दुनिया का अनमोल रतन, ठीक है, ये प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा गया है। इसमें आपके वन मार्क्स वाले क्वेश्चन कैसे आएंगे, पूछ देगा कि दुनिया का अनमोल रतन के लेखक कौन है, ठीक है, या फिर दुनिया का अनमोल रतन किसके द्वारा लिखा गया है, तो प्रेमचंद, ठीक है। तो ये सभी जो आठों हैं आपके, इन सभी के आपके लेखक के नाम याद रखने हैं। और ये जो दो गो है आपका, आ, कितने पाकिस्तान और मानस का हंस किसने लिखा है ये याद रखना है। लेखक का नाम आपको दसों के याद रखने हैं, दो गो उपन्यास और दस गो कहानी, ठीक है, लेखक और आपका होना चाहिए। यह भी पूछ सकता है कि भीम सहनी के द्वारा कौन सा कहानी लिखा गया है, ठीक है, तो आपको लिखना होगा चीफ की दावत। और कौन कौन से कैरेक्टर है उसमें यह भी पूछा जा सकता है वन मार्क्स वालों में, ठीक है। तो आपको क्या क्या पढ़ना है, दुनिया का अनमोल रतन, परिंदे निर्मल वर्मा जी का लिखा गया है, ठीक है, उसने कहा था चंद्रधर शर्मा गुलेरी, कोसी का घटवार शेखर जोशी, चीफ की दावत भीष्म साहनी, तीसरी कसम फणीश्वर नाथ रेणु और शरणदाता अज्ञेय, ठीक है, दिल्ली में एक मौत कमलेश्वर। तो ये आपको लिखने हैं इन सभी के राइटर के नाम और आपको पब्लिकेशन ईयर किस साल यह प्रकाशित हुआ ये भी आपको याद रखने हैं और आपको कहानी भी याद रखता है, ठीक है। आपको जनरली जो क्वेश्चन आएंगे इसमें आठों में कि इस कहानी का उद्देश्य क्या है या फिर उस कहानी का पात्र, जैसे पूछ देगा चीफ की दावत की कहानी में जो चीफ का चरित्र अंकन कीजिए, चाहे जो चीफ की दावत में जो ले, जिनके घर में जाता है उनकी माँ के बारे में बताइए, ठीक है, उसका चरित्र चित्रण कीजिए, यही सब आपको पूछा जाएगा, ठीक है। तो आपको कहानी याद रखना पड़ेगा क्योंकि अगर हम कहानी से क्वेश्चन बनाने लगेंगे तो बहुत सारा क्वेश्चन बन जाएगा, इसलिए मैं आपको कहानी से क्वेश्चन नहीं दिया हूँ। आपको कहानी पढ़ना है, कहानी पढ़ने के बाद जैसा भी क्वेश्चन आएगा आपको सभी आंसर का आंसर आप कर पाएंगे अगर आप कहानी पढ़े रहेंगे, और कहानी नहीं पढ़िएगा तो फिर तो क्या ही बताएंगे। बाकी ये जो मैं आपको चार क्वेश्चन दिया हूँ ये चार में से चारों आपके मैच करेंगे, ठीक है। और वन मार्क्स वाले आपको लेखक का नाम याद रखिएगा तो आपके आ जाएंगे, क्योंकि पाँच को वन मार्क्स वाला आएगा ना तो आप लोग पाँचों कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी इसका PDF मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। बाकी मेजर पेपर फाइव बच जाता है, मेजर पेपर फाइव का मैं जल्दी ही वीडियो लाऊंगा। माइनर पेपर, मेजर पेपर जितना है, ऐसी पेपर, सेक पेपर सब धीरे धीरे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। Okay bye.
और PDF मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। हाँ, एक रिक्वेस्ट है, जब आपका एग्ज़ाम हो जाए तो आप अपना क्वेश्चन पेपर हमें इस नंबर पे सेंड कर दीजिएगा। चलिए मैं नंबर दे रहा हूँ। ए बच्चा जाओ, बच्चा लोग आ गया है। ये आ, नंबर है व्हाट्सएप, इसको नोट कर लीजिएगा और जब आपका एग्ज़ाम हो जाए तो अपना क्वेश्चन पेपर हमें सेंड कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि मैं आने वाले फ्यूचर में जितने भी आपके जूनियर कैंडिडेट हैं उन सभी की हेल्प कर पाऊँ। रुको रुको, मिश्री खा लेगा रे, रुको। नौ से छियासठ पचहत्तर इकतालीस। ओके thank you bye. बच्चा लोग को मिश्री दे देते हैं।